Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. And आज की क्लास में हम लोग पढ़ने जा रहे हैं एनालॉजी टेस्ट, मींस हिंदी में बोलते हैं इसे सादृश्यता परीक्षण। <clears throat> सादृश्यता मतलब कि समान दिखाई देने वाले या seem like to be similar, जो एकदम एक दूसरे के समान दिखाई देते हैं उनको हम टेस्ट करेंगे। ओके, तो करना क्या है, सदृशता। सादृश्यता मीन्स एनालॉजी, एनालॉजी का मीन्स होता है समानता। अब समानता का मतलब किस तरीके से लिया जाएगा इसमें सीखेंगे। ओके, सो सादृश्यता परीक्षण में दो वस्तुओं या शब्दों के अंकों के संबंधों पर विचार करते हुए दिए गए विकल्पों में से ठीक ऐसी वस्तु, शब्द या अंक को ज्ञात करना पड़ता है जिसका संबंध दी गई तीसरी वस्तु, शब्द या अंकों के साथ होता है। मतलब वो जैसे समझो अगर ए का संबंध जो है बी के साथ है और ए का संबंध बी के साथ जैसा फिट हो रहा है उसी तरीके से सी का संबंध डी के साथ फिट होना चाहिए। तो आपको सी गिवन रहेगा और आपको डी पता लगाना पड़ेगा ऑप्शंस में। तो आपको D as a question mark आपको डी पता लगाना पड़ेगा। तो ये ए और बी और सी और डी यहाँ पे क्या हो सकते हैं, ये शब्द भी हो सकते हैं, है ना, ये आर्टिकल्स मतलब वस्तुएँ भी हो सकती हैं, ठीक है ना, ये शब्द भी हो सकते हैं, ये वस्तुएँ भी हो सकती हैं। ओके ना, मैंने कहा था ना तीसरे शब्द तीसरी वस्तु, या अंक भी हो सकते हैं, न्यूमेरिक्स, तो ये कुछ भी हो सकते हैं। ए और बी जो है ये ऑल, ये कोई भी क्वालिटी हो सकती है और इसको आपको पता लगाना पड़ेगा, ठीक ना। तो इसके लिए आपको थोड़ी सी जनरल नॉलेज की ज़रूरत होनी चाहिए, इंग्लिश के वर्ड्स की जानकारी होनी चाहिए, लेटर्स की, स्वर्ण व्यंजन, और, और इसका आपको थोड़ा सा क्रम की जानकारी होनी चाहिए कि किन का क्रम कैसा आता है। ओके, मतलब थोड़ी सी ऑर्डर की एग्जाम जानकारी होनी चाहिए। चलिए तो एग्जाम्पल्स उठाते हैं इसके कुछ कुछ और आपको एक्सप्लेन करना शुरू करते हैं इसके क्वेश्चंस। चलो भाई स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन एग्जाम्पल में। जैसे एग्जाम्पल के लिए पहले मैं बहुत ही सरल लेवल के क्वेश्चन ले रहा हूँ। एग्जाम्पल के लिए नंबर वन मैं कहूँ, देखो मैं इजी एग्जाम्पल बोलूँगा, कठिन डिफिकल्ट एग्जाम्पल लिखूंगा। एग्जाम्पल इजी पहला है कि मछली का काम अगर तैरना है तो चिड़िया का काम क्या होगा। तो लिख करके आ सकता है कि अगर मछली का काम जो है तैरना है तो मछली अगर तैरना जानती है तो इस तरीके से <clears throat> ओके, इसको क्या बोलते हैं, अनुपात बोलते हैं, और इसको बोलते हैं समानुपात, हो ना। तो मछली का काम अगर तैरना है तो चिड़िया का काम क्या होगा। बड़ा मोटा पेन हो रहा है, इसको थोड़ा छोटा कर लेता हूँ, पतला कर लेता हूँ।
ये लो भाई, ओके। तो मछली का काम अगर है तैरना, तो चिड़िया का काम क्या है? यहाँ पे ब्लैंक रहेगा, तो आपको चार ऑप्शन में दिया गया है आकाश, उड़ना, पंख, पेड़। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? उड़ना। तो इस तरीके के क्वेश्चंस आते हैं, है ना। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल करते हैं। जिस तरीके से सूर्योदय का संबंध सूर्यास्त से है, उसी प्रकार उद्घाटन का संबंध किससे है? तो सूर्योदय का संबंध अगर सूर्यास्त से है तो उद्घाटन का संबंध किससे है? संगठन से, आगमन से, समापन से, निमंत्रण से। तो भाई क्लियर दिख रहा है, चारों ऑप्शन में है करेक्ट समापन। अगला क्वेश्चन देखिए, ए बी सी डी, ये लिख देता हूं मैं। If A B C T is related to D C B A, very simple, this implies that P Q R S is related to, क्या हो रहा है? जस्ट ऑर्डर अपोजिट कर दिया है, डी सी बी ए कर दिया है। तो इसका भी आंसर क्या होगा? इसका आंसर आएगा एस आर क्यू पी। तो आंसर हो जाएगा S R Q P, just उल्टा कर दिया है ना। नेक्स्ट <clears throat> अगला क्वेश्चन लिखा हुआ है कि तीन अनुपाते दस है, तो सॉरी ऐसा नहीं लिखा, ऐसा लिखा है कि तीन अनुपाते दस है तो समानुपात चार अनुपाते क्या होगा? चार अनुपाते क्या होगा? देखिए इसमें ऑप्शंस बहुत ज़रूरत होते हैं। अब आप ये नहीं लगा सकते हो कि तीन में जोड़ दिया है सात तो दस हो गया है, तो चार में भी सात जोड़ दो तो ग्यारह हो जाएगा, ऐसा नहीं। ऑप्शंस देखिए, इसमें ऑप्शंस जो दिए गए हैं वो क्या दिए गए हैं? ऑप्शंस दिए गए हैं पंद्रह, बी दिया गया है सोलह, सी दिया गया है सत्रह और डी दिया गया है अठारह। तो अब देखो इसमें क्या हो रहा है, तीन अनुपाते दस, तो फीलिंग क्या लग रही है भाई इसमें? इसमें कुछ कुछ ऐसा हो रहा है कि तीन के स्क्वायर में एक जोड़ा गया है तो चार के स्क्वायर में भी एक जोड़ो, है ना। तो देखो फीलिंग बनानी पड़ेगी आपको यहाँ पे कि तीन के स्क्वायर में एक जोड़ा है तो नौ प्लस एक किसमें कन्वर्ट हुआ है? दस में कन्वर्ट हुआ है, ठीक ना। तीन के स्क्वायर में जब एक जोड़ा है तो नौ प्लस एक जो है दस में कन्वर्ट हुआ है, तो भैया चार के स्क्वायर में भी अगर आप एक जोड़ दोगे तो सोलह प्लस एक किसमें कन्वर्ट होगा? सत्रह में। तो इसका करेक्ट आंसर जो होगा सेवनटीन जाएगा। <clears throat> ओके, तो इस तरीके से इसको बोलते हैं अपन एनालॉजी टेस्ट, इसको अपन सॉल्व करते हैं। हम्म, एनालॉजी, ठीक है ना, सादृश्यता परीक्षण हिंदी में इसे कहते हैं, सादृश्यता परीक्षण। चलो आओ इसके क्वेश्चंस कैसे आते हैं, कुछ एक्सरसाइज ले लेते हैं इसकी। क्वेश्चन अभ्यास प्रश्न मैं करा रहा हूँ, एक स्टैंडर्ड बुक है मेरे पास जिसमें सारे क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर के आए हुए हैं। थोड़ी सी नॉलेज की भी जरूरत पड़ेगी तो जल्दी से कंप्लीट करते हैं इसको। अभ्यास प्रश्न निर्देश पढ़ देता हूँ। प्रश्न संख्या एक से लेकर दस तक में प्रत्येक चिन्ह में समानुपात के बाईं और दो शब्द दिए गए हैं।
जिनमें आपस में कोई संबंध है, ठीक उसी प्रकार का संबंध समानुपात चिन्ह के दाईं ओर दिए गए शब्द तथा उसी के नीचे दिए गए विकल्पों में से किसी <clears throat> दाईं ओर दिए गए शब्द का तथा उसके नीचे दिए विकल्पों में से किसी एक शब्द के बीच में है, वही विकल्प शब्द आपका उत्तर है, उस विकल्प को छांटिए। तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, ये इंटायरली बकवास लाइन है, कोई मतलब नहीं है इसका, बस सीधे क्वेश्चन पे आ जाइए। पहला क्वेश्चन दिया है, अगर भारत का संबंध बाघ से है, भारत समानुपाते बाघ, ऐसा क्वेश्चन है। अगर भारत अनुपाते बाघ, ये अनुपात का मतलब डिवीजन मत मान लेना, ये संबंध की बात होती है। तो कह रहा है ऑस्ट्रेलिया, अगर भारत का जो संबंध बाघ से है वही संबंध ऑस्ट्रेलिया का किससे होगा? तो भाई सीधी सी बात है, किससे होगा? कंगारू से होगा, क्योंकि भैया भारत का राष्ट्रीय पशु बाघ है तो ऑस्ट्रेलिया का राष्ट्रीय पशु क्या होगा? कंगारू। वेरी सिंपल। अगला क्वेश्चन मैं पढ़ता हूं, अगर गाय का संबंध बछड़े से है तो शेरनी का संबंध किससे होगा? शेर, शेरू, पिल्ला, शावक। तो शेरनी के बच्चे को क्या बोलते हैं भाई? गाय के बच्चे को बछड़ा बोलते हैं और शेरनी के बच्चे को क्या बोलते हैं? शावक बोलते हैं। तो करेक्ट आंसर इसका जो होगा, शेरनी का बच्चा शावक होगा। Okay, yes. Then third question, अगर बिल्ली म्याऊं करती है तो घोड़ा क्या करता है? अगर बिल्ली का संबंध म्याऊं से है तो घोड़े का संबंध किससे है? रेकना, हिन हिनाना, दौड़ना, दहाड़ना। तो अगर बिल्ली का संबंध म्याऊं से है तो <clears throat> घोड़े का संबंध किससे होना चाहिए? डेफिनेटली यार हिन हिनाने से होना चाहिए, बच्चा भी बता देगा ये। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्थ, अगर अज्ञान का संबंध शिक्षा से है तो रोग का संबंध किससे है? यस, बढ़िया क्वेश्चन, थोड़ा सा थिंकिंग लगेगी। अस्पताल, परिचारिका, चिकित्सक, औषधि। तो भाई अज्ञान को मिटाने के लिए किसका उपयोग करते हैं? अब ज्ञान का संबंध शिक्षा से है तो अज्ञान मिटाने के लिए शिक्षा जरूरी है, और रोग मिटाने के लिए क्या जरूरी है? अस्पताल जरूरी है, परिचारक जरूरी है, चिकित्सक जरूरी है कि औषधि जरूरी है? हम्म तो रोग <clears throat> देखिए अस्पताल, अज्ञान, तो इसको थोड़ा लिख देता हूं क्योंकि बढ़िया क्वेश्चन है, ये लिखना जरूरी हो गया है। देखिए अगर अज्ञान का संबंध, अज्ञान का भाई ना तो सही बना दो, चलिए भाई, तो अज्ञान का संबंध अगर शिक्षा से है तो भैया रोग का संबंध किससे होगा? देखिए इसको ऐसे समझो, अज्ञान मिटाने के लिए किसका इस्तेमाल होता है? शिक्षा का। तो रोग मिटाने के लिए किसका इस्तेमाल? अस्पताल तो जगह का नाम है भाई, शिक्षा तो स्कूल है, तो ऐसे परिचारिका नहीं, मेरे ख्याल से चिकित्सक भी नहीं, औषधि मेरे ख्याल से होना चाहिए। फोर्थ का बिल्कुल सही, तो रोग का आंसर है औषधि।
बिल्कुल सही, औषधि। ओके, तो करेक्ट आंसर। तो जिस तरीके से शिक्षा से अज्ञानता दूर होती है उसी तरीके से औषधि से रोग दूर होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मोटर कार का संबंध गैराज से है तो वायुयान का संबंध किससे होगा? वेरी सिंपल, मोटर कार को गैराज में रखा जाता है, वायुयान को किसमें रखा जाता है? हैंगर में। तो इसका आंसर ऑप्शंस दिए गए हैं, देखिए गोदी, अड्डा, हैंगर, वर्कशॉप। तो वायुयान को जिस जगह में खड़ा किया जाता है उसको बोलते हैं हैंगर, तो आंसर होगा इसका हैंगर। नेक्स्ट, <clears throat> टका का संबंध अगर बांग्लादेश से है तो येन का संबंध क्या होगा? नॉलेज पूछ ली, जनरल नॉलेज। देखिए येन कहाँ की मुद्रा है? येन जो है जापान की मुद्रा है, है ना। तो टका का संबंध अगर बांग्लादेश से है तो येन का संबंध किससे होगा? ऑप्शंस है ए भारत, बी चीन, C Japan, C Myanmar, D Myanmar. तो करेक्ट आंसर बोलिए जी इसका क्या होगा? जापान। ओके, क्योंकि टका बांग्लादेश की मुद्रा है, उसी तरीके से येन जापान की मुद्रा है। अगला संबंध, अगला सवाल, आवेश का संबंध कूलाम्ब से है तो प्रतिरोध का संबंध किससे होगा? भाई आवेश का संबंध अगर कूलाम्ब से है तो प्रतिरोध का संबंध किससे होगा? ओम, वोल्ट, एम्पियर, फैराडे। तो ये फिजिक्स वालों के लिए क्वेश्चन है। भाई आवेश को कूलाम में नापा जाता है तो प्रतिरोध को किसमें नापा जाता है? ओम में नापा जाता है, बिल्कुल सही। तो आवेश का मात्रक कूलाम है, सिमिलरली प्रतिरोध यानी कि रेजिस्टेंस का मात्रक ओम है। <clears throat> नेक्स्ट, ओवल अगर लंदन में है, ओवल का संबंध लंदन से है तो पेंटागन का संबंध किससे है? Berlin, London, Jakarta, Washington. Oval का संबंध अगर लंदन से है तो पेंटागन का संबंध किससे है? Berlin, London, Jakarta, Washington. तो भाई ओवल जो है लंदन में स्थित है, लंदन का एक शहर है। उसी तरीके से पेंटागन जो है वॉशिंगटन स्टेट का एक शहर है ना। हम्म, <clears throat> जिस तरीके से ओवल जो है एक लंदन स्टेट का शहर है, उसी तरीके से जो वॉशिंगटन, जो पेंटागन है वो, वो किसका स्टेट का है? वॉशिंगटन स्टेट का एक शहर है। देन तो इसका करेक्ट आंसर होगा वॉशिंगटन। <clears throat> ओके, यस। देन दूध का संबंध मक्खन से है तो अंगूर का संबंध किससे है? फल, दही, घी, मदिरा। भाई दूध से मक्खन बनाया जाता है, है ना, तो अंगूर से क्या बनाया जा सकता है? यही हुआ, तो मदिरा बनाई जाती है। दूध को, दूध से अगर मक्खन निकलता है तो अंगूर से क्या निकलती है? मदिरा। बिल्कुल सही, तो करेक्ट आंसर है मदिरा। नेक्स्ट टेंथ क्वेश्चन लेते हैं, नाइन्थ हो गया। टेंथ क्वेश्चन, हॉकी का संबंध भारत से है तो क्रिकेट का संबंध किससे है? Australia, Pakistan, Canada, Scotland. तो हॉकी राष्ट्रीय खेल है भारत का, तो क्रिकेट राष्ट्रीय खेल किस किसका है भाई? तो इसमें बेस्ट आंसर है ऑस्ट्रेलिया के। वैसे तो पाकिस्तान भी अपना राष्ट्रीय खेल क्रिकेट को बोलता है, मगर पाकिस्तान में भी हॉकी भी है। ओके, तो करेक्ट आंसर क्या है? ऑस्ट्रेलिया इसका। तो हॉकी का संबंध अगर भारत से है तो क्रिकेट का तो क्रिकेट का संबंध किससे होगा? ऑस्ट्रेलिया से। चलिए अगला क्वेश्चन <clears throat> अगला क्वेश्चन पढ़ देता हूं मैं, पहले सबसे पहले इंस्ट्रक्शन पढ़ देता हूं।
हम्म इसको थोड़ा सा क्या अगले क्वेश्चन को थ्योरेटिकल वे में बोला गया है, है ना। कह रहा है 11 से लेके 15 तक, क्वेश्चन 11 से लेके 15 तक नीचे दिए गए <clears throat> नीचे दिए गए प्रत्येक शब्द में दो शब्द दिए गए हैं जिनके बीच में एक निश्चित संबंध है। आप उत्तर विकल्पों में से एक ऐसे शब्द का चयन कीजिए जिसका तीसरे शब्द के साथ वैसा ही संबंध हो जैसा कि प्रथम दो शब्दों के साथ। तो अब मैं प्रथम दो शब्द आपको बोलूँगा और तीसरा शब्द के लिए चौथा शब्द पूछूँगा जो आपको ऑप्शन से सिलेक्ट करना होगा। एक क्वेश्चन बता देता हूँ, देखिए क्रिकेट का जो संबंध बैट से है, हॉकी का वही संबंध किससे है? तो मैं यहाँ पर बोल दिया कि क्रिकेट का संबंध बैट से है तो हॉकी का संबंध किससे? Field, player, stick, ball. तो करेक्ट आंसर क्या होगा भाई? सी आंसर होगा, स्टिक, क्योंकि क्रिकेट खेलने के लिए बैट की आवश्यकता होती है, उसी तरीके से हॉकी खेलने के लिए स्टिक की जरूरत होती है। अगला सवाल, विचार का जो संबंध मस्तिष्क से है, बादल का वही संबंध किससे है? साहित्य, कविता, पानी, आसमान। विचार का जो संबंध मस्तिष्क से है, तो विचार कहाँ पर बनते हैं? मस्तिष्क में बनते हैं। और बादल का वही संबंध <clears throat> किससे है? तो बादल कहाँ पर बनते हैं? साहित्य हो ही नहीं सकता, कविता हो ही नहीं सकता है, है ना। पानी और आसमान में कंफ्यूजन है, तो आसमान सही होगा, क्योंकि विचार मस्तिष्क में पैदा होते हैं, उसी तरीके से बादल भी आसमान में ही पैदा होते हैं। यस, नेक्स्ट क्वेश्चन, शब्द का जो संबंध वाक्य से है, पंखुड़ी का वही संबंध किससे है? शब्द का जो संबंध वाक्य से है, तो शब्दों को मिलाकर के वाक्य बनता है, और पंखुड़ियों को मिलाकर के क्या बनेगा? पुष्प बनेगा, फूल बनेगा। ऑप्शंस देख लो भाई पहले, वृक्ष, उपवन, माला, पुष्प। तो करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए? थर्टीन, पुष्प, बिल्कुल सही। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देख लेते हैं। <clears throat> न्यूज़पेपर का संबंध प्रेस से है, तो क्लॉथ का वही संबंध किससे है? तो भाई न्यूज़पेपर कहाँ छपता है? न्यूज़पेपर जो है वो प्रेस में छपता है, तो क्लॉथ कहाँ पर बनता है भाई? मिल में, है ना। तो ऑप्शंस दिए गए हैं, न्यूज़पेपर का जो संबंध प्रेस से है, क्लॉथ का वही संबंध किससे है? थ्रेड, कॉटन, ट्रेलर, मिल। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा मिल। ओके, सो 14 का करेक्ट आंसर मिल होना चाहिए। चेक करता हूं मैं करेक्ट आंसर। जिस तरीके से न्यूज़पेपर प्रेस में छपता है या बनता है, उसी तरीके से जो अपना ये क्लॉथ होता है वो मिल में बनता है। Next is question number 15। <clears throat> Okay, next is question number 15 देखते हैं। लेबर का जो संबंध वेजेस से है, वेजेस मतलब भाड़ा, एंटरप्रेन्योर का वही संबंध किससे है? प्रॉफिट, सैलरी, डेप्ट, बोनस। ओके, देखिए लेबर जो होता है वो किसके लिए काम करता है? भाड़े के लिए। और एंटरप्रेन्योर मतलब निवेश करने वाला व्यक्ति, है ना। एंटरप्रेन्योर जो होता है, जो निवेशक होता है, वो किसके लिए आ, आ, किसके लिए वो काम करता है? <clears throat> एंटरप्रेन्योर जो नौकरी वगैरह देते हैं वो किसके लिए काम करते हैं? तो इसका फिफ्टींथ का करेक्ट आंसर, एंटरप्रेन्योर जो भी होते हैं वो प्रॉफिट के लिए काम करते हैं। लेबर को वेजेस मिलती है और एंटरप्रेन्योर जो होता है सैलरी पे नहीं होता है, एंटरप्रेन्योर हमेशा प्रॉफिट पे काम करता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, निर्देश प्रश्न संख्या 16 से 20, नीचे दिए गए शब्द में समानुपात के बाईं अक्षरों में दो वर्ग दिए गए हैं। तो वही कंडीशंस हैं इसमें भी, बिल्कुल आ, मतलब कुछ ज़्यादा नहीं है। हम्म। मतलब जो समानुपात के लेफ्ट साइड में दो प्रश्न, दो रहेंगे वर्ड, उनमें भी वही संबंध है और राइट में भी वही है, तो आपको ऑप्शन से चेक करके बताना है कि कौन सा करेक्ट है। चलिए बताते हैं। ओके, अब थोड़े से कठिन क्वेश्चन आ रहे हैं, अभी तक तो इजी थे, अब मैं कठिन क्वेश्चंस करा देता हूं आपको, है ना। कठिन क्वेश्चंस देख लीजिए आप। क्वेश्चन नंबर 18, क्वेश्चन नंबर 18 है कि <clears throat> अगर ए बी सी डी का जो संबंध है वो जे के एल एम से है। So question number 18 is if A B C D is connected to J K L M समानुपाते, आपको बताना है जे के एल एम का संबंध किससे होगा। तो देखिए ए बी, अब ऑप्शंस में भी बहुत ज़रूरी है क्योंकि ए बी सी डी को जे के एल एम लिख दिया है, तो जे के एल एम का संबंध किससे होगा। तो चलिए देखते हैं क्या हो रहा है भाई। ए से लेकर के जे तक गया है और बी से लेके के तक गया है, के फिर सी से लेके एल तक गया है, मतलब सीरीज तो बन रही है पक्की यहाँ पर ये, और फिर डी से लेके एम तक गया है। ओके, तो आ, कितना ऐड किया है ये देख लो। तो ए से लेके जे तक पहुंचने में कितना ऐड किया है, तो आपको अल्फ़ाबेटिकल टेबल आपको पता होनी चाहिए, नंबर्स पता होने चाहिए आपको, और ये याद कर लीजिए नंबर, या एग्जाम में जाके सबसे पहले फ्रेश पेज मिले उसमें जा कर के आप ए बी सी डी के नंबर अंकित कर लीजिएगा। तो ए का नंबर क्या होता है वन, और जे का नंबर क्या होता है भाई, जे का नंबर, जे का नंबर होता है टेन। यस, तो वन से टेन तक पहुंचने के लिए आपने कितना ऐड किया है, प्लस नाइन, मतलब आपको हर नंबर में प्लस नाइन ऐड करना है, समझ गए ना। तो आपके पास यहाँ जो नंबर है ये है वन टू थ्री फोर, तो वन और टू और थ्री और फोर में नाइन ऐड करके, तो वन में आपने नाइन ऐड किया तो आप जो सीरीज़ पहुँचेंगे वो पहुँचेंगे टेन की, और ये एलेवन की, ओके, ये ट्वेल्व की और ये थर्टीन की, ये सीरीज़ पहुँच गए। अब आपके पास जे के एल एम है, जे के एल एम खुद में कितने होते हैं, टेन, एलेवन, ट्वेल्व और थर्टीन की सीरीज़ है जे के एल एम। <clears throat> जो जे के एल एम की सीरीज़ है वो किसकी सीरीज़ है, टेन, एलेवन, ट्वेल्व, थर्टीन, और आपको इसमें नाइन ऐड करना है, है ना, इसमें आपको नाइन ऐड करना है। तो नाइन ऐड करने के बाद जो आपकी सीरीज़ बनेगी वो टेन प्लस नाइन नाइनटीन, ये ट्वेंटी है ना, और ट्वेल्व प्लस नाइन कितना हो गया? ट्वेंटी वन, और ये कितना हो गया? Thirteen plus nine twenty two. Line से ही लिखना था, कोई सोचना ही नहीं था। तो मेरे को तो टी ट्वेंटी याद है, तो टी होता है, टी के पहले क्या आता है? पी क्यू आर एस आता है, एस टी यू वी। तो इसका करेक्ट आंसर जो होगा वो क्या होगा? S T U V. Options देख लेता हूँ। पहला आंसर है S T U V, R S T U, Q R S T, P Q R S. तो करेक्ट आंसर है एस टी यू वी। हम्म, बिल्कुल सही, S T U V is the correct answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दिखाते हैं आपको, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन के बाद क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देख लीजिए। Question number seventeen, question number seventeen कह रहा है कि एम एन ओ पी का संबंध है, एम एन ओ पी का संबंध जो है वो है एन एम पी ओ के साथ, एन एम पी ओ के साथ। तो पी क्यू आर एस का संबंध किससे होगा? पी क्यू आर एस का संबंध किससे होगा ये पूछा गया है। तो देखिए जरा पहला, पहले हो क्या रहा है भाई, एम एन ओ पी जो है, एम एन ओ पी तो उल्टा लिख दिया यहाँ से यहाँ, इसको पहले ऐसे लिख दिया है और फिर इसको ऐसे लिख दिया है। तो फर्स्ट पे ये आया है, सेकंड पे ये आया है। तो फर्स्ट पे आप इसको भी उल्टा लिख दो तो इसका क्या हो जाएगा क्यू पी, और फिर सेकंड नंबर में इसको उल्टा लिखोगे तो क्या होगा एस आर। तो आंसर बनेगा Q P S R, Q P S R. Check करते हैं क्यू पी एस आर, हम्म यस बिल्कुल सही, Q P S R is the correct answer, ठीक है ना। हम्म, इसको कुछ ऐसे भी कर सकते हैं जैसे पी क्यू आर एस को, है ना, और कर देता हूँ तो पी क्यू आर एस को कुछ ऐसे भी कर सकते हैं, ये यहाँ चला जाएगा और ये यहाँ आ जाएगा, ये यहाँ आ जाएगा, ये सॉरी एरो था ये, तो ये हो जाएगा क्यू और पी और ये हो गया एस और ये आर। अपने अपने तरीके आपके हो सकता अलग हो। सेवनटीन के बाद एटीन, एटीन क्वेश्चन देखिए, हम्म फोर्टीन क्वेश्चन दिया गया है A C E G, A C E G slash B D F H समानुपाती संबंध जे है जे एल एन पी का किससे होगा, ऑप्शंस में पूछा गया है। देखिए ए के बाद सी तो दो दो अक्षर छोड़ रहा है, तो जे एल एम पी का संबंध किससे होगा, इसके बीच का गैप जो था वो भर दिया, सी और ई के बीच का गैप तो वेरी सिंपल है, जे और एल के बीच में क्या आता है भाई, के आता है, है ना, तो यहाँ पे आएगा के। एल और एन के बीच में क्या आता है, एम, एन और पी के बीच में क्या आता है भाई, हम्म, जी एच, जी के बाद जस्ट अगला एन ओ और फिर क्या आएगा क्यू, तो के एम ओ क्यू मैं चेक करता हूँ ऑप्शन में है क्या, के M O Q C option में दिख रहा है मुझे, तो 18 का सी बिल्कुल सही करेक्ट आंसर है ये, हम्म बिल्कुल सही है। देन देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 19, हम्म क्वेश्चन नंबर 19 कह रहा है three ratio three ratio twenty seven समानुपाती सिक्स रेशो क्या होगा? ऑप्शन की ज़रूरत है। देखो भाई नौ का मल्टीप्लाई हो रहा है तो नौ का मल्टीप्लाई होता है फिफ्टी फोर, बट ऑप्शन में नहीं है। हम्म, ऑप्शन में नहीं है। ऑप्शन में यहाँ पे एक ऑप्शंस जो दिए गए हैं वो इसमें तो मैथमेटिक ऑप्शंस की बहुत ज़रूरत होती है इन क्वेश्चंस में। बिना ऑप्शन देखें आप इनको यदि करेंगे तो डेफिनेटली गलत हो जाएगा, है ना। तो इसमें ऑप्शंस जो दिए गए हैं वो है 45, बी दिया गया है 108, सी दिया गया है 36 और डी दिया गया है 216। बस पकड़ गया भाई, आंसर 216 होगा, क्योंकि तीन का क्यूब क्या है 27, तो यहाँ पे क्यूब की रिलेशन बन रही है, तो छः का क्यूब क्या होगा 216, तो इसका करेक्ट आंसर होगा 19 का डी 216 एग्जैक्टली, बिल्कुल सही। नेक्स्ट देखिए जी, अगला क्वेश्चन बता रहा हूँ मैं आपको, question number twenty, question number twenty relationship कह रही है कि A E is five then M N is five. तो क्या कहा जा रहा है, ए ई का संबंध पाँच से है तो समानुपाते एम एन का संबंध किससे होगा? तो देखिए ए होता है वन और A B C D E, okay A A B C D E, तो ये तो मुश्किल सी हो रही थोड़ी सी यहाँ पे भाई कि ए ई का संबंध अगर पाँच से है तो एम एन का संबंध किससे होगा, ए ई। ओके <clears throat> बताइए क्या होगा भाई सोच करके इसको। ए ई का संबंध अगर पाँच से है तो एम एन का संबंध किससे होगा? पहले मैं ऑप्शंस तो लिख ही देता हूँ। ऑप्शंस दिए हैं 185, ओके, दूसरा दिया गया है 182, तीसरा क्या दिया गया है 35 और चौथा दिया गया है 163। Reasoning की कोई किताब नहीं होती कि आप उस बस प्रैक्टिस से ही होती। तो ए ई देखिए, कोडिंग पे ही जाएँगे। ए का कोड क्या होता है, ए ई की यदि बात करूं मैं तो ए का कोड होता है one, A B C D E, E का कोड क्या होता है फाइव। तो मुझे ये लग रहा है कि वन इंटू फाइव कर रहा है, इसलिए आंसर इसका फाइव आ रहा है। तो एम और एन की कोडिंग कर लेते हैं। तो भाई एम का कोड क्या होता है, एम का कोड याद रख लो भाई, एम का कोड होता है तेरह, एन का कोड होता है चौदह, है ना। तो अपन यदि एम और एन का मल्टीप्लाई करते हैं तो एम जो है दैट विल बी हो जाएगा थर्टीन मल्टीप्लाइड बाई फोर्टीन, तो चौदह गुणे तीन बाब दो से ख़त्म होगा यहाँ पे। ओके, तो मेरा ऑप्शंस जो होगा मैं एक सौ बयासी पे ही जाऊँगा। हम्म, और चौदह एक कम चौदह और अठारह, तो एक सौ बयासी ही आ रहा है, चौदह चार अठारह करके, fourteen plus four equals to eighteen, तो करेक्ट आंसर इसका वन एटी टू ही होगा एग्जैक्टली। तो इसका मैं सेकेंड आंसर ट्वेंटी का बी एग्जैक्टली, बिल्कुल सही ऑप्शन है भाई।
हम्म नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ट्वेंटी वन क्वेश्चन नंबर भी दिया है, बढ़िया क्वेश्चन है। चलो देखो ट्वेंटी वन क्या है। ट्वेंटी वन कह रहा है कि ट्वेंटी थ्री का रिलेशन सेवेंटी टू के साथ है, उसी तरीके से थर्टी का रिलेशन किसके साथ होगा। ऑप्शंस दिए गए हैं, ए है एक सौ दस, बी दिया है एक सौ सत्रह, सी दिया है एक सौ तेईस और डी दिया गया है एक सौ बारह। चलिए चार ऑप्शंस दिए गए हैं, अपन को बताना है कि किसका रिलेशन किसके साथ होगा। सॉरी इसको सही कर लो जी, एक सौ बारह, ओके। ट्वेंटी थ्री का रिलेशन किसके साथ है, सेवेंटी टू के साथ में है, तो थ्री थर्टी का रिलेशन किसके साथ होगा। <clears throat> देखिए तेईस की टेबल अगर मैं पढ़ूं तो तेईस की टेबल में मेरे पास थ्री टाइम्स आता है कितना, तेईस गुणे तीन, ट्वेंटी थ्री थ्री जा सिक्सटी नाइन, और सिक्सटी नाइन में अगर मैं तीन जोड़ दूंगा तो सेवेंटी टू आ जाएगा। ओके, तो <clears throat> तेईस गुणे तीन उनहत्तर, sixty nine and sixty nine plus two, तो यहाँ तो यदि सेवेंटी टू आया। अब थर्टी की टेबल में तीन बार पढ़ता हूँ तो थर्टी की टेबल तीन बार में क्या हो गया, थर्टी थ्री ज़ा नाइन्टी, ओके, और नाइन्टी के बाद जो है वो थर्टी थ्री ज़ा नाइन्टी, एक मिनट, उनहत्तर इकहत्तर सेवेंटी टू है, यस। यहाँ पे एक्चुअली दोस्तों क्वेश्चन जो है गलत दिया हुआ है, मैंने चेक कर लिया है। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन ही है ना, हाँ थर्टी एट है यहाँ पे, यहाँ पे थर्टी एट कर लीजिए। अरे भाई हाँ ये थर्टी एट कर लीजिए, now it is fine, ठीक है। ये थी थोड़ा सा, चलो भाई, तो ये थर्टी एट है, तो अब बिल्कुल सही बैठ रहा है ये कि तेईस का मल्टीप्लाई थ्री के साथ करके ट्वेंटी थ्री मल्टीप्लाई बाई थ्री किया, ओके। चलिए तो ट्वेंटी थ्री मल्टीप्लाई बाई थ्री किया तो कितना आया सिक्सटी नाइन, और सिक्सटी नाइन में मैंने जोड़ दिया थ्री तो आ गया सेवेंटी टू। सिमिलरली अगर मैं थर्टी एट के साथ थ्री का मल्टीप्लाई करता हूँ तो कितना आएगा भाई, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर आ गया, टू कैरी आ गई, तीन तीन नौ दो ग्यारह, हम्म। और एक सौ चौदह में अगर मैं प्लस थ्री एड करता हूँ तो एक सौ सत्रह आ रहा है, तो करेक्ट आंसर मेरा बन गया बी। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का बी बिल्कुल सही, ओके।
<clears throat> नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 22 भी बढ़िया क्वेश्चन है। आइए क्वेश्चन नंबर 22 देखते हैं क्या बढ़िया है भाई। क्वेश्चन तो देखा नहीं मैंने, बढ़िया बोल दिया। क्वेश्चन कह रहा है कि 42 का संबंध अगर 20 से है तो 64 का संबंध किससे होगा। मेरे को तो भांप लिया इस क्वेश्चन को देखते ही मैंने, किससे होगा। ले वो आंसर भी लिखने वाला था, इतना ज़्यादा भांप लिया। तो 20 देखिए 42 क्या हो रहा है, इसका डबल करके 20 का डबल करके 2 ऐड हो रहा है, 40 प्लस टू, हम्म, 42। तो 64 लाने के लिए किसका डबल करके 2 ऐड करोगे, है ना। तो 30 का डबल कर, थर्टी, थर्टी वन का डबल करके अगर मैं 2 ऐड करूं तो <clears throat> हम्म, तो 31 टू जा 62 प्लस 2, तो यहाँ पे अगर 31 आएगा तो 31 इंटू टू कितना आ गया 62, और अगर मैं प्लस टू ऐड कर दूँ तो 64, तो correct answer would be 31, 22 का ए 31, बिल्कुल सही। चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन, तो 22 and then now turn for question number 23। हम्म, अगला क्वेश्चन है 11 का संबंध अगर 132 से है तो <clears throat> 11 का संबंध अगर 132 से है, ये क्वेश्चन नया है, बढ़िया है, अगले पेज में करते हैं इसको, अल-, अलग तरीके से आया है। चलिए देखिए क्या कह रहा है क्वेश्चन 23 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि अगर 11 का संबंध 132 से है समानुपाते, तो बताइए कौन सा ऑप्शन सही है। देखिए कर क्या रहा है ये, अभी ऑप्शंस देख लो फिर उसके बाद समझ में आएगा। 15 का संबंध 250, बी ऑप्शंस है 10 का संबंध 100 से, सी ऑप्शन है 9 का संबंध 90 से, और डी ऑप्शन है 13 का संबंध एक सौ उनहत्तर से। कौन सा आंसर है? तो देखिए हो क्या रहा है एक्चुअली भाई, 11 का संबंध ये कह रहा 132 से, तो मेरे को जो समझ में आ रहा है 11 के स्क्वायर करो 121, और 121 में अगर फिर से 11 ऐड कर दो तो कितना आता है 132। मतलब ये स्क्वायर करके नंबर ऐड कर रहा है। तो देखिए पहचानिए इसमें से कौन सा नंबर ऐसा दिख रहा है। तो 9 का स्क्वायर जो होता है वो होता है 81, और 81 में 9 ऐड कर दो। तो अगर मैं 9 रेशियो 90 को अगर मैं चेक करूं तो 9 का स्क्वायर पहले कितना आएगा भाई, 9 का स्क्वायर आएगा 81, और 81 में 9 ऐड किया तो कितना आ गया 90। तो इसका करेक्ट आंसर 9 रेशियो 90 बन रहा, मतलब C is the correct answer, ठीक है ना। 23 का सी आंसर जो है इसका वो बिल्कुल करेक्ट है।
चलिए तो बच्चों ये रहा है सादृश्यता परीक्षण, एनालॉजी टेस्ट। तो अब एनालॉजी कितने भी खतरनाक लेवल की आएगी उसको आप लोग करिए, प्रैक्टिस करिए। और इसमें मैं आपको सबसे पहले बता देता हूँ कि एग्ज़ाम में जा कर के सबसे पहला काम आपको जो करना है, है ना, <clears throat> तो एग्ज़ाम में जाके आपको जो सबसे पहला काम करना है, आज तो ऑनलाइन एग्ज़ाम होते हैं, सबसे पहला काम आपको क्या करना है कि make the alphabetical list. Okay, task number one, task number one, make the alphabetical list. List, alphabetical list बना लीजिए। एक तो बनाइए सबसे पहले ए से लेके जेड और दूसरी बनाइए जेड से लेकर के एक। एग्ज़ाम आपके पास आए पहले ही आप ये बना डालिए, समझ गए ना, ए से लेके जेड और जेड से लेके ए, ये काम आप कर डालिए पहले ही, सबसे शुरुआत में ही। ओके, दूसरा काम आपको क्या करना है, टास्क नंबर टू मैं लिख देता हूँ। टास्क नंबर टू है कि बिना ऑप्शन देखे अपना क्वेश्चन सॉल्व नहीं कीजिएगा। इसमें ऑलवेज चेक ऑप्शंस, मतलब आप ये नहीं कि अपनी एनालॉजी बढ़ाने लग जाओ कि अगर पाँच का पचास लिखा हुआ है तो आपने कहा नहीं नहीं मैं तो जीरो लगा दूंगा तो सात का सत्तर हो जाएगा, और पता चला सत्तर ऑप्शन में ही नहीं है। तो भैया पहले ऑप्शन देख लेना कि ऑप्शन क्या कह रहा है, तो ऑलवेज चेक ऑप्शन, ठीक है ना। यस, सो ये रही आज की हमारी दोस्तों, किसकी क्लास थी ये, ये हमारी क्लास थी एनालॉजी की। Okay, thank you so much for being with Lokesh sir unlimited study.